भारत जोड़ो यात्रा पर निकले कांग्रेस के वरिष्ठ नेता राहुल गांधी रह रहकर ऐसे तर्क देते हैं जिसके कारण लोग उनकी खिल्ली उड़ाने लगते हैं। हिंदुवाद बनाम हिंदुत्व के बाद अब उन्होंने श्रीराम बनाम सियाराम का तर्क पेश किया है। इस तर्क पर लोग राहुल गांधी का मजाक उड़ा रहे हैं। राहुल गांधी ने कहा कि राम और सीता अलग नहीं है, इसलिए जब भी राम का नाम लिया जाए तो जय श्री राम की जगह जय सीताराम या जय सियाराम कहा जाए। उन्होंने परोक्ष रूप से भाजपा और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ पर वार करते हुए कहा, सिया राम कहने के बजाय आजकल श्री राम कहा जा रहा है। राजस्थान के आगर में राहुल गांधी ने कहा कि यात्रा के दौरान उन्हें एक पंडित मिले थे और उन्होंने hey ram, जय सिया राम और जय श्री राम में अंतर बताया था। उन्होंने कहा कि पंडित ने यह भी कहा कि अपनी स्पीच में पूछिएगा कि भाजपा के लोग जय सिया राम आखिर क्यों नहीं कहते, सिर्फ जय श्री राम ही क्यों कहते हैं। राहुल गांधी ने कहा, जय सिया राम, जय सिया राम का मतलब है जय सीता और जय राम। ये सीता और राम एक ही हैं, इसलिए नारा है जय सिया राम या जय सीता राम। राम का जो जीने का तरीका था, जो उन्होंने सीता के लिए किया, वे लड़े। जब हम जय सिया राम कहते हैं तो सीता को भी याद करते हैं और समाज में जो सीता की जगह होनी चाहिए उसका आदर करते हैं। BJP और RSS पर निशाना साधते हुए उन्होंने आगे कहा, BJP के लोग जय श्री राम कहते हैं, वे जय सिया राम hey ram क्यों नहीं कहते? इस संगठन में महिला नहीं है, वो जय सिया राम का संगठन ही नहीं है, क्योंकि उनके संगठन में महिला तो आ ही नहीं सकती, सीता तो आ ही नहीं सकती, सीता को तो बाहर कर दिया। इस तरह का बयान देकर राहुल गांधी ने अपने विरोधियों को एक बार फिर मौका दे दिया। राहुल गांधी ने शास्त्रों का अध्ययन नहीं किया है, ये तो उनके पुराने बयानों को देखकर सुनकर समझ जा सकता है, लेकिन उनके जिस भी सलाहकार ने जिस तरह का बयान देने के लिए कहा होगा, संभवतः उसने भी शास्त्रों का अध्ययन नहीं किया होगा। शास्त्रों में देवी को श्री कहा गया है। श्री का मतलब ही लक्ष्मी, सरस्वती, शक्ति, श्रद्धा, सौंदर्य, ऐश्वर्य, शुभ आदि है। विष्णु को भी श्रीपति कहा गया है, यानी लक्ष्मी के पति। श्री को ब्रह्मांड की प्राण शक्ति भी कहा जाता है। इस तरह अगर जय श्री राम कहा जाता है तो इसका मतलब ही है जय सीताराम या जय सियाराम। हालांकि राहुल गांधी ने इसे हिंदू पुरुषों के नाम से आगे लगाए जाने वाला एक विश्लेषण मात्र है। राहुल गांधी जिस श्री को नए रूप में परिभाषित कर रहे हैं, उस विषय पर इस्कॉन भी अपनी राय दे चुका है। इस्कॉन ने साल 2019 में कहा था, जय श्री राम और जय सीताराम दोनों का अर्थ एक ही है और यह शास्त्र सम्मत है। संस्कृत शब्दकोश के अनुसार संज्ञा के रूप में श्री का अर्थ है श्रीमती राधा रानी, लक्ष्मी देवी, सीता माता, धन, ऐश्वर्य, सौंदर्य, प्रसिद्धि, ज्ञान, शक्ति, कोई गुण या उत्कृष्टता आदि है। संस्कृत के जानकार बताए जाने वाले ट्विटर यूजर नितिन मिश्रा कहते हैं, जय श्री राम तीन शब्द हिंदी में सही है लेकिन संस्कृत में नहीं। इसका अर्थ है श्री यानी सीता और राम की जय, जय श्री राम, दो शब्द हिंदी और संस्कृत दोनों में ही सही है। हिंदी में इसका अर्थ है श्री राम, सीता के साथ राम की जय। संस्कृत में इसका अर्थ है hey ram आप जीते। राहुल गांधी की इस व्याख्या के बाद सोशल मीडिया पर उनका मजाक उड़ रहा है। विपक्षी दल भाजपा को कोसने के चक्कर में राहुल गांधी ने ऐसी बात कह दी जिसका कोई तुक नहीं है। ये बात विद्वान और धर्मार्थ संस्थान भी मान रहे हैं। इस खबर में इतना ही। ऐसी तमाम खबरों को जानने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें।